बहुत सारी फिजिकल क्वांटिटी में रिलेशन एस्टेब्लिश करना है, ठीक है। तो जैसे मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, जैसा कोई मेथड नहीं है, एग्जांपल मैं समझाऊँ, मेथड तो ही है। जैसे हमको सिंपल पेंडुलम एक मालूम है, एक सिंपल पेंडुलम होता है, वो एक धागे में से बंधा होता है और इसको हम ऐसे ऐसे ऑसिलेट कराते हैं और इसका टाइम पीरियड होगा, एक पूरा ऑसिलेशन कंप्लीट करने में हम एक टाइम लगेगा उसको, उसी को टाइम पीरियड कहते हैं। तो हमने कहा इसके टाइम पीरियड का <clears throat> जो फार्मूला है वो आप स्टेब्लिश करिए। तो हमको पहले देखना पड़ेगा कि इसमें क्या-क्या चीज़ है। तो आपने कहा भाई देखो, एक तो इसमें एक धागा है, इसकी कुछ लंबाई होगी, इसका मतलब टाइम पीरियड इसकी लंबाई पर डिपेंड करता है, करता होगा, भाई हमको थोड़ी मालूम है। ये बॉब है, इसको बॉब कहते हैं, क्या कहते हैं? बॉब, बाप नहीं कहते हैं। हाँ, पता लगा आधा सुने कहीं बाप कहते हैं, अच्छा हम बाप को सिंपल पेंडुलम कहते हैं, वो ऐसे ही बात है, वो पेंडुलम तरह हिला करता है, ऐसे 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 ऐसे, इधर बाहर जाता, अंदर घर आएगा, उधर जाएगा। अब ये बॉब है तो इसका कुछ मास होगा, तो हमने कहा टाइम पीरियड इस मास पे भी डिपेंड करता है। दूसरी बात, जिस जगह पे एक्सपेरिमेंट हो रहा है वहाँ कुछ ग्रेविटी है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, उस पर डिपेंड करता है। तो हमने कहा कि इसका जो टाइम पीरियड है ना, वो लेंथ पे डिपेंड करता है, मास पे डिपेंड करता है और किस पर डिपेंड करता है, जी पर डिपेंड करता है। तो आप लिखेंगे, आपको एग्जाम्पल क्या बताना है, time period of simple pendulum, time period of simple pendulum का फार्मूला एस्टेब्लिश करना है, ठीक है। तो आप इसको हम टाइम पीरियड को इंडिकेट किससे कर रहे हैं, टी से। तो आप कहेंगे टी जो है किन किन बातों पर डिपेंड करता है, तो एक तो क्वेश्चन में दिया होगा, जिस चीज़ का फार्मूला वो आपसे पूछेंगे वो आपको देंगे कि ये चीज़ इन इन बातों पर डिपेंड करती है, नहीं दिया तो थोड़ा बहुत आपकी जानकारी में भी है। तो आप लिखेंगे, इसका सोल्यूशन निकालने का तरीका देखिए, आप लिखेंगे T depends upon following factors, T depends upon following factors, factors. पहली बात, it depends upon length, it मतलब T, T depends upon length of string, length of string. अब यहां एक लफड़ा है भाई, टी डिपेंड्स अपॉन लेंथ का मतलब क्या होता है? तो आप कहेंगे अरे सिंपल बात, अंग्रेजी नहीं आती क्या तुमको, लेंथ पे डिपेंड करता है। और इसका मतलब भाई लेंथ पर कैसे डिपेंड करता है? लेंथ के बढ़ने पर टी बढ़, बढ़, बढ़ जाए तब भी उसको डिपेंड कहते हैं, लेंथ के बढ़ने पर टी घट जाए तब भी उसको डिपेंडेंट कहते हैं, लेंथ टू टाइम्स हो जाए और टी फोर टाइम्स हो जाए, स्क्वायर टाइम चला जाए, लेंथ फोर हो जाए, टी अंडर रूट फोर हो जाए, ये भी तो हो सकता है। किस तरीके से डिपेंड करता है इसको आपने एक्सप्लेन तो किया नहीं। तो आप लिखेंगे T depends upon length of the string raise to power A, raise to power ए, इस पर डिपेंड करता है। अब वो पावर डिसाइड करेगी कि पावर वन है, टू है, स्क्वायर रूट है, क्या है, रेज टू पावर ए। समझ में आई बात नहीं आई? क्यों हमने लिखा, समझ में आया? यानी आप कहेंगे T proportionate L to power A, ये बात समझ में आ गई। पावर क्यों लिखा हमने भाई? अगर डिपेंड नहीं करेगा तो ये जीरो हो जाएगा, अगर टू टाइम्स हो जाना है पावर टू हो जाएगा, फोर हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, जो होगा देखा जाएगा। दूसरी बात, टी किस पर डिपेंड करता है? T depends upon mass of the bob, T depends upon M, upon M raise to power B, raise to power B. ये रेस क्यों लिख रहे हैं समझ में, पावर क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि कैसे डिपेंड करता है ये हमको नहीं मालूम है। तो T proportionate M to power B. दूसरी बात, तीसरी बात भाई, जिस जगह पे आप ये एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं वहां पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कुछ होगी, क्योंकि ग्रेविटी अलग-अलग जगह अलग-अलग होती है। तो T depends upon G, depends upon G raise to power, raise to power, power C, यानी कि T proportionate G to power C. हम तीनों इक्वेशंस को क्या करें, हम कंबाइन कर दें। तो बाई इक्वेशन कंबाइन करना, जोड़ देना, बाई इक्वेशन एक साथ लिख देना, वन टू एंड थ्री। तो टी प्रोपोर्शनेट क्या आया, M to power A, sorry L to power A, M to power B, G to power C. और जब टी इज इक्वल टू करेंगे तो एक कांस्टेंट आएगा, L to power A, M to power B, G to power C, question number four. यहां तक बात समझ में आई? हमने पावर क्यों लिखा समझ में आई बात? ठीक है, इसे आप यहां तक पहुंचिए आप। अब देखिए, अब हम क्या करेंगे, इस इक्वेशन में दोनों साइड में डायमेंशन लिख देंगे। Writing dimensions on both the side, writing dimensions on both the sides, both the sides. तो टी की डायमेंशन क्या होगी, टी। देखिए अब यहां हम जो नहीं है उसको जीरो नहीं लिखेंगे, वो अंडरस्टूड है। अगर एम नहीं है तो एम पावर जीरो है यहां पर। इधर आइए, के की कोई डायमेंशन होती नहीं, बचे एल। एल की डायमेंशन क्या होगी, L to power A, M, M की पावर बी। अब आप ये नहीं करना M, M L inverse one कर दो, ये मास पर यूनिट लेंथ नहीं है, ध्यान रखिएगा। बी और जी की डायमेंशन क्या होगी, एल टी इनवर्स टू।
समझ में आई बात? डायमेंशन याद होनी चाहिए, ठीक है। और डायमेंशन याद होने के साथ साथ उनको जो निकालने का तरीका हमको मालूम होना चाहिए कि जैसे आया फट से दिमाग में वो फार्मूला क्लिक हो गया। देखो एल की पावर ए यहाँ आएगा, एल टू पावर सी यहाँ आएगा, तो ये क्या बन जाएगा, L to power A plus C. M तो अकेला है, एम की पावर बी और टी की पावर माइनस का टू सी, और इधर क्या है आपका टी। आप क्या करेंगे, दोनों तरफ पावर को इक्वेट कर दें, equating the powers on both the side, equating powers on both the sides. देखो यहाँ एल की पावर क्या है, ए प्लस सी, इधर क्या है, है ही नहीं। अब है ही नहीं कोई वर्ड थोड़े होता है। ये क्वेश्चन नंबर डाल दो फाइव, ठीक है। अच्छा एम की पावर क्या है, बी, यहाँ क्या है, जीरो, तो बी क्या मान तो डायरेक्ट निकल आया हमको, यानी बी की वैल्यू जीरो आ गई। टी की पावर क्या है, माइनस का टू सी, इधर क्या है वन, सी की वैल्यू क्या है कि माइनस का वन बाई टू सी भी निकल आया, ठीक। अब इक्वेशन क्यों डाले, वो तो हम वैल्यू निकली आ रही है। टी सी का मान उठा के क्वेश्चन नंबर फाइव में रख दो, तो बाई इक्वेशन फाइव ए की वैल्यू क्या निकलेगी, माइनस का सी, और सी ऑलरेडी आप निकाल चुके हैं, तो ए की वैल्यू क्या हो गई, प्लस का हाफ, ए बी सी निकल आया। अब इस ए बी सी को उठाओ और इक्वेशन नंबर फोर में रख दो, putting the value of A B C, putting A B C in equation four, तो क्या निकलेगा, T is equal to K से कोई मतलब नहीं, एल की पावर ए, ए बोले तो वन बाई टू, एम की पावर बी, बी बोले तो जीरो, और जी टू पावर सी बोले तो माइनस वन बाई टू। तो इसको कैलकुलेट करेंगे तो आएगा K under root L by G. तो ये टाइम पीरियड का फार्मूला होता है डायमेंशनली जो हमने निकाला, ठीक है, नोट करिए इसको। देखिए वैसे तो ये फार्मूला आपका आ गया, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हमें जो कांस्टेंट है ना वो अलग-अलग वैल्यू के लिए अलग-अलग होता है, ठीक है। अब वो आपको याद होना चाहिए, नहीं याद है मान लिया तो लिखा रहने तो कोई दिक्कत नहीं, गलत नहीं है ये। तो एक्सपेरिमेंटली तो देखा गया, एक्सपेरिमेंटली देखा गया के की वैल्यू क्या होती है, टू पाई होती है। सो टी बराबर होता है two pi under root L by G. यानी इसमें एक चीज दिख गया कि time period of simple pendulum does not depend upon the mass of the body, ये बॉडी के मास पर डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। लेकिन शर्त एक है ना कि कोई और चीज उसको इन्फ्लुएंस ना कर रही हो, ठीक है। तो ये आपका एक एग्जाम्पल हुआ, ठीक है।